आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं प्रोटीन से बरे हुए भको से जिसको बहुत ही टेश्टी रहता है खाने में आगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर देजिए और प्लीज वीडियो देखे कमेंट करना ना इसके लिए हमने लिए यह चनाकी दाल जो की पानी में मैंने 2-3 गंटे भीगो दी थी और यह थोड़े से सोया बिंकी बढ़ी ली इसको भी पानी में फुला लिया है और हरी मिर्च हरी धनिया लैसन प्याज नमक ही जीरा हल्दी लाल मिर्ची पाउडर धनिया पाउडर ग इसको बनाने के लिए मैं यह दाल को पहले मिक्सर में डालूँगी जार में डाल के इसको पीछना और इसको बहुत बारिक नहीं करना है मोटा ही रखना है इसी में मैं यह सोया बिंकी बड़ी डाल दूँगी लेसन डालती हूं हरी दनी हरी मिर्ची दो और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल के इसको पीछना थोड़ा नमक डालना है ज्यादा नमक में डालना है यह स्राई करते टाइम भी नमक डालेंगी हाप इस्पून तक डाल दिया अब मैं इसको पीस लेती हूं थोड़ा मोटा ही पीसना है इस देखिए मैंने पीस लिया है थोड़ा मोटा ही रखा है अब इसको बनाने के लिए मैंने आटा भी लगा के रखा है यह आटा मैंने मारा था इसको रोटी की तरह ही मारना है बस आदा चमच नमक डाल के इसको मार के रखा था अब मैं इसके भगोसे बनाओंगी इसको बनाने से पहले मैंने ये भगोने में पानी गरम होने रख दिया है ये पानी गरम हो रहा है ऐसी में मैं बेल के डालना पड़ेगा इसके लिए मैंने एक लोई लिये आटे से इतनी बड़ी तक लोई लेनी है इसको में बेलना है और ये हमें थोड़ी मोटी ही रखनी है पूरी से मोटी रखनी है इस तरह से बेलनी है देखिए ये मोटी है अभी पूरी से मोटी अब इसको मुझे भरना है ये इसमें रखके इसको इधर से फोल्ड करके चिपका देना है इस तरह से आप इसको फॉक से भी चिपका सकते है इससे अच्छी तरह से चिपक जाएगा इस तरह से ही हमें बना लेनी है ये देखिए मैंने इसे सारे बना लिए है अब इसको मैंने गरम पानी किया था उसमें डालके इसको बॉल करना है ये मैं इसमें एक करके डाल देती हूँ और इसको बॉलने के लिए कम से कम दस से पंद्रे मिनिट तक यह उब लेंगे और ये बॉल होके उपर आ जाएंगे फिर इसको पलट लेंगे ये दस से पंद्रे मिनिट का टाइम लेंगे कम से कम इस तरह से हमें इसको बॉल कर लेना है ये दीख़ें पंद्रे मिनिट हो गए चांफियंचे से ऊपर आ चुके अम मैं ग्याइस बंन करके इसको इक करके निकाल लूँ की ये देख cuestkey मैंने इसको एक चमनी में निकाल लिए अब इसको ठंडा करने के कटेंगेःग ज्यादा चौड़े नहीं काटनें नहीं कामेरे इतना मोठा पीस काटना में यह देखें आप सारे पीस में सितरह काट के दिखाते हूं ये देखें इस तरह से पीष काट लेने है वह देखें मुणे इसके डेल करने में पैन में तेल गरम कर लिया है इसमें मैं हीघ्ग डालूंगी और इसी में मैं यŃ प्याज डालके भूनूगी अनुट क हे लिएता जी लादा ने कि इस साइब से जीरा डालती है जीरा बुन जाएगा अब इसे प्याज जालके बुनती हूँ प्याज और हरी मिर्च आप चाहें तो प्याज नहीं खाते हैं तो इसको प्याज और लेसन दोनों को एवाइड कर सकते हैं यह अपनल है इसको अच्छी तरह से गूणेंगे अभी चाहा है अब मैं इसमें डालती हूं हाफिस्पून हल्दी पावडर इसी में डालती हूं धनिया पावडर यह अच्छे से बुन जाएगा अब इसको अच्छी से मिक्स कर देते हूं अब यह जो पीस काटे हैं यह डालूंगी इसारे इसमें मिक्स करके अच्छे से फ्राई करने हैं इसी में अभी उपर से थोड़ा नमक डाला था मैंने इसलिए इसमें अभी थोड़ा नमक और डालना पड़ेगा जिससे अच्छा तेस्ट आएगा और यह लाल मिर्ची पाउडर है गरम मसाला यह सब डालके धीमी गैस करके थोड़ा थोड़ा बूलना है पच्छे से फ्राई करना है यह अच्छे से मिक्स हो जाएगा इस तरह से चलाके फ्राई करनी है यह देखी अच्छे से फ्राई हो गया है मैंने इसको धीमी गैस करके पांच मिनिट तक फ्राई किया था थोड़ा सा लाल कलर क्या हो गए है यह फ्राई होते होते अब मैं इसमें धनिया डाल दूगी उपर से अब आब इसको सुबह के नास्ते में यह सान के टाइम किसी भ कर सकते हैं यह बहुत ही अम्मी है इसको मत प्लेट में निकाल लेती हूं यह देखिए बनके रेडी हो गए है आप ज़रूर बनाइए हमारा वीडियो लाइक शेयर करिए और इसको कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए थैंक्स पॉर वाचिंग माई वीडियो